सो भाई लोग हो चुके हैं फिर से बैक अनदर वीडियो के साथ में। और भाई आज जो हमारा टॉपिक है वो है वर्कशॉप TECHNOLOGY का, जिसमें आप, आपका है पार्ट्स ऑफ cpu। भाई तुम आ, हो सकता है तुम फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी कॉलेज पे डिपेंड करता है किस ईयर में तुम्हारा वर्कशॉप TECHNOLOGY रखता है। तो भाई बहुत को पता ही नहीं वर्कशॉप TECHNOLOGY होता क्या, भाई मुझे भी नहीं पता है। <laughs> भाई सिंपल भाई ये पार्ट्स ऑफ cpu पूछता है क्वेश्चन, मैंने बहुत रिसर्च किया तब ये बनाया है और डायरेक्ट क्वेश्चन आता है भाई। मोस्ट जो इसमें क्वेश्चन आता है वो आता है फुल फॉर्म। तुम्हारा वाइवा होगा फुल फॉर्म पूछेगा भाई, डायरेक्ट सिंपल। फालतू भाई यूट्यूब पे बहुत सारे तुम बकवास बताएँगे, बट भाई एग्जाम से भाई अगर अगर तुम्हारा एग्जाम है, तुम अगर पाँच मिनट बाद भी तुम्हारा एग्जाम है, तुम ये वीडियो देख करके जाओ भाई फुल मार्क्स आएँगे भाई, लिख के ले लो। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट्स ऑफ cpu। मैं इसमें फुल फॉर्म बताऊंगा भाई, बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है भाई इस वीडियो बनाने में, क्योंकि रिसर्च कर करके मैंने फुल फॉर्म लिखा है और मैंने पता लगाया कि कॉलेज में कौन कौन से मतलब टीचर जो है क्या डायरेक्ट तुमको फुल फॉर्म पूछते हैं भाई इसमें। तो ये chapter all about full form ही है। पार्ट्स ऑफ cpu बकवास भाई कुछ नहीं पूछता है इससे, मैं फिर भी थोड़ा कुछ कुछ आपको तुमको बता देता हूँ कि पार्ट्स ऑफ cpu क्या है। Motherboard types according to their size and cpu, standard ATX, micro ATX, mini ITX, ठीक है। यह तुम्हारा मदरबोर्ड का टाइप हो गया, जिसको नोट्स बनाने हैं उसके लिए है। और भाई ध्यान से तुम देख लो, PCI slot, PCI, PCI slot किसके लिए होता है भाई? ग्राफिक्स कार्ड। ग्राफिक्स कार्ड देखते होगे आजकल गेमिंग वेमिंग होता है तो ग्राफिक्स कार्ड क्या करता है, स्मूथ क्वालिटी रखता है और थोड़ा फास्ट रखता है भाई डिस्प्ले का क्वालिटी, या जो भी जो स्मूथ रखेगा तुम जो गेम वेम खेलोगे मोस्टली उसी में ग्राफिक्स कार्ड का यूज होता है। पीसीआई स्लॉट में लगता है वो भाई। एक नंबर में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है भाई, वाई वाई में पूछ लेगा कि पीसीआई का फुल फॉर्म बताओ, ठीक है। तो क्या दोगे, पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे यूपीएस का देख लो, uninterruptible power supply. Latest RAM अभी कौन है, डायरेक्ट मेरे से क्वेश्चन पूछा था टीचर ने, तो मैंने बताया था, पता नहीं क्या बताया था, गलत बताया था लेकिन। तो लेटेस्ट रैम क्या है, डी डी आर फाइव। अच्छा, एस एम पी एस का फुल फॉर्म पूछ लेगा, स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है। प्रोसेसर का कुछ एग्जांपल पूछ लेगा, तो ए एम डी का राइजन आता है, इंटेल आता है। तो ये सब क्या प्रोसेसर का टाइप है, पूछ लेगा एक प्रोसेसर का नाम बताओ। लेटेस्ट रैम कौन सा है, डी डी आर फाइव। तो parts of cpu basically कहने के लिए पार्ट्स ऑफ cpu तुमको cpu खुलवाएगा रखवाएगा कुछ नहीं है, फालतू है, टाइम पास है वो सब। मेन तुमको वाइवा में क्वेश्चन में यही सब आएगा, ठीक है। Example of input output ports, तो एक D V I port, V G A port, digital visual interface, V G A क्या होता है, वीडियोग्राफिक एरे, तो ये सब पोर्ट का एग्जाम्पल है। पैरेलल पोर्ट, ठीक है, पैरेलल पोर्ट में क्या रखते हैं भैया, प्रिंटर स्कैनर सब पैरेलल पोर्ट में लगाते हैं, मॉनिटर डी वी आई पोर्ट में लगाते हैं, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म मैंने एक पेज में लिख रखा है, चिंता मत करो, वहाँ से तुम देख लेना। सीमोस बैटरी, अब भैया cpu के अंदर एक बैटरी होता है छोटा सा, जो टाइम वाइम अपडेट करता रहता है, उसको बोलते हैं CMOS battery, update time and date. जब cpu खोलोगे ना तो उसमें एक बैटरी छोटा सा रहता है। Heat sink, absorb heat, heat sink रहता है उसमें। एक power connector, supply power to the motherboard, एक पावर कनेक्टर भी होता है उसमें।
मदरबोर्ड क्या होता है? It is a type of printed circuit board where all the hardware components are connected. जो भी है कुछ मदरबोर्ड ही है cpu में। जो cpu क्या है, ढक्कन है। cpu का जो बाहर वाला पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, cpu कंपोनेंट बोलते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल cpu बॉक्स जो होता है उसको क्या बोलते हैं, cpu कैबिनेट बोलते हैं, ठीक है। अब आ जाओ भाई मेरा मेहनत के ऊपर, ये रहा तुम्हारा, ये जो भी स्टार लगा करके है ये सभी फुल फॉर्म है जो तुम्हारे डायरेक्ट क्वेश्चन में आता है भाई। राइटिंग के लिए फिर से सॉरी मांगता हूँ। ये दो कुछ जो है मैंने ऑलरेडी ऐसे लिख रखा है, तुमको एक्स्ट्रा नॉलेज हो जाए और हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले तो एक नंबर तुमको मिल जाए तो भाई अच्छा ही होगा। तो सबसे पहले सबसे पहले यूपीएस का देख लेते हैं, अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। ईएसपी का extra sensory perception, it is a type of what, Bluetooth Arduino board. Arduino board को अगर फ़ोन से चलाना है, अब आर्डिनो बोर्ड क्या होता है वो मुझसे मत पूछना, उतना तो आना ही चाहिए तुमको। तो आर्डिनो बोर्ड को अगर तुमको फ़ोन से चलाना है ब्लूटूथ से, तो वो ईएसपी एक एग्जाम्पल होता है, ठीक है। ये एक है कि ब्रेडबोर्ड में जो है 880 को होल होता है, 10 गो रो होता है, 10 गो कॉलम होता है। VCR video cassette recorder, HDMI high definition multimedia interface, DVI digital visual interface, VGA video graphic array, DDR double data rate, PSU power supply unit, VSU visual display unit, SATA serial advance technology advancement, post power on self test, SIMM SIM single inline memory module, DIMM dual inline memory module, BIOS basic input output system, CMOS भाई छोटा battery, complementary metal oxide semiconductor. भाई ये कोई नहीं बताएगा, कोई नहीं बताएगा ये इतना आसान से। भाई रट के जाओ, इसको कम से कम रट लो, फुल मार्क्स आएंगे। आएंगे तो चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।